सुबह सुबह गुण का सेवन करना फाइदवन माना गया है लेकिन गुण के फाइदे तब बहुत बढ़ जाती है जब सुबह खाली पेट गुणगने पानी के साथ इसे लिया जाता है सुभी उठने के बाद गुंगने पानी के साथ गुड का सेवन करने से आप हमेशे के लिए निरोगी रह सकते हैं जब अपने जीवन में जिन समस्या से जूजती हैं उन्हें से जातर परशानिया आपके पेट से जुड़ी होती है सुभी गुड और गुंगने पानी पीने से आपका पेट साफ हो जाता है इससे आपका पाचंत अंतर भी दुरूस्त रहता है और पेट दर्द, एसिडिटी, कवजी के समस्या इससे भी छुटकारा मिल जाता है गुड और पानी के फाइदे सरफ यहीं समाप्त नहीं होते गुड और गुंगने पानी के सेवन करने से वजन भी घटा सकते हैं कई लोग स्वाल करते हैं कि खाली पेट गुड और पानी पीने के फाइदे क्या होती है सुबह उठते हैं कई लोग अपने दिन की शुरुवात सिधे चाय के साथ करती हैं तो जो आपके लिए बहुत खतरनाग है आयरवेद में भी गुल और गरम पानी के कंबिनेशन को पार्चन शक्ति बढ़ाने के साथ कई समस्याओं के लिए राम बान माना गया है सुबह खाली पेर गुल और गुर्णगना पानी पीने से इम्यूनिटी तो बढ़ती ही है साथ ही आपकी केड़नी के लिए बहुत फायदे मन्द है तो आई जानते हैं गुल और गरम पानी के सेवन से और क्या-क्या कमाल के फायदे आपको मिलते हैं दोस्तों अगर आप पेट से जुड़ी समस्याएं जैसे गैस, एसिडिटी और कब्स से परशान है तो आप सुबह खाली पेर गुल और गरम पानी को रुजाना सेवन करके कुछी दिनों में कमाल देख सकते हैं इसका फायदा आपको कुछी दिनों में देखने को मिल जाएगा, गरम पानी के साथ गुड़ का सेवन पाचन शक्ति को बढ़ाने में फायदे मन्द है और साथ ही है श्रीर की पाचन क्रिया को भी तेज कर देता है गुड़ पोटेशियम, मेगनेशियम, विटामिन B1, विटामिन B6 और विटामिन C से भरपूर होता है अगर आप रुजाना गुड़ और गरम पानी का सुबह खाली पेट सेवन करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा फेट बर्ण करने में फायदा मिलता है कई लोग पेट की चरबी से परशान रहती हैं और लोगों के सामने जाने से कतराती हैं ऐसे में अकमाल का नुस्का आपके लिए बहुत फायदिमन सावित हो सकता है और कई ऐसे लोग हैं जो किड़नी की पथरी के दर्द से परशान हैं कई दवाईयों के सेवन के बाद भी ना दर्द कम होते हैं और ना पथरी बाहर निकलती हैं ऐसे में यह घ्रेलन उसका आपके काफी कामा सकता हैं सुवे खाली पेड़ गुड के साथ गरम पान के सेवन करने से आपकी किड़नी की पथरी से छुटकारा पा सकते हैं और कुछी दिनों में किड़नी से पथरी बाहर निकलने में यह पानी फायदेमंद सावित होगा गुड और गरम पानी का सेवन आपकी इम्म्यून्टी को बढ़ाने में फायदेमंद है गुड में कई सारे एंटी उक्सडेंट्स और मिनरल्स होते हैं जो फ्री रेडिकल्स के डैमेज से बचा कर इंफ्रेक्शन से लड़ने में आपकी मदद करती हैं गुड खोन में हेवोगलोबिन की मातर को बढ़ाता है और हमारी जो इम्म्मून्टी है हमें बार बार बिमार होने से बचाती है दोस्तों अगर आपको अनिद्रा की समस्या है यानि नीद नहीं आती है तो सुबह खाली पेट गुड और गरम पानी का सिवन करें सुबह उठते गरम पानी की साथ गुड खाने से शिरीर में हैपी हॉर्मान्स को बलाव मिलता है प्री अनिद्रा के घरल नुसकों के रूब में काम करता है फाइबर और पटेशन से फरपूर गुड पिरियर्ड में एंठन को दूर करने में हेल्प करता है वास्ता में अगर आप अपने पिरियर्ड से ठीक पहले अचानक मूड स्विंग का अनुभव कर रहे है तो आपको प्री मैंट्रिल स्ट्रॉब के लक्षनों से निफ्टने है जी हां गुड आयरन और फोलेट से भरपूर होता है जो सुनिश्चित करता है कि रेड बलड सेल्स का एक नॉर्मल लेवल बनाई रखा जाए अगर आप अक्सर बिमार पढ़ते हैं या आपको सर्दी और खासी होती है तो आप डेली नाइट में गुड को शामिल करें आ आपकी समस्य बिल्कुल ठीक हो जाएंगी और भोजन के बाद गुड खाना या गरम दूद के सथ खाने से हड़ियों का मजबुत किया जा सकता है ऐसा करने से हड़ियों की बिमारियों को रोका जा सकता है गुड खाने से शरीर में खून की सप्लाई होती है और उसकी दूगर भी नहीं बढ़ता है और जिन लोग को असानी से भोजन पचाने में दिक्कत आती है उनके लिए गुड और गरम पानी दवा का काम करता है इसके साथ ही कब्ज गैस ऐसीडिट जैस सबस्या से भी रात मिलती है गुड ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है हाई ब्लड रखाने से जोड़ों के दर से छुटकारा पा सकतनी है तो दोस्तों यह था गुड और गरम पानी के फाइदे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो से लाइक कीजिए शेर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक